हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बहुत अच्छे हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। बिल्कुल बढ़ना चाहिए, आप इस जर्नी में हैं, दो कार्ड ये आ रहे हैं और मैं तो ले भी नहीं रही थी, मैं मैं सोच रही शफल करूँगी, लेकिन ये भाग भाग के आ रहे हैं तो मैं लूँगी। पेन आपके पर्सन की मैं दिखा रही हूँ एनर्जी। ओके आर्कएंजल माइकल प्लीज़। Shocking pain, आपके पर्सन की लाइफ में कुछ ना कुछ पेन तो चल रहा है, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें, सिचुएशन है कि उनको जो चीज़ वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे वो चीज़ें उनके साथ हो रही हैं। एक्चुअली क्या हो रहा है ना, मेरे को एनर्जी क्या आ रही है ना, ओवरऑल एनर्जी अगर मैं बताऊं आपको एक दो सेंटेंस में कि आपके पर्सन जिनको अपना बहुत कुछ समझते थे अब वो उनको लात मार रहे हैं। सीधे बोलूँगी, जिनको वो अपना कुछ बहुत ज़्यादा समझते थे, अगर मैरिड हैं तो अपनी वाइफ को समझते थे, अगर अनमैरिड है तो अपने पेरेंट्स को समझते थे, अपने सिबलिंग्स को समझते थे, या अपने फ्रेंड फ्रेंड जो उनके थे, फ्रेंड्स थे उनको समझते थे। लेकिन कहीं ना कहीं डिवाइन फेमिनाइंस ट्विन सोल्स हैं आप, बिल्कुल है मेरे इस इसमें यहाँ पर काफ़ी ट्विन फ्लेम्स हैं, high level of soulmate connection में बिल्कुल है, नो डाउट। तो कहीं ना कहीं अगर आपको उन्होंने चोट पहुंचाई थी तो अब डिवाइन उनको ये समझा रहे हैं, बेटा जिनके चक्कर में तूने अपने प्यार को छोड़ा था, अब तुझे अब वो तुझे सबक सिखा रहे हैं। अब वो तुझे जिनको तूने ऊपर रखा था अपनी डिवाइन फेमिनाइन को भुला के, अब वो तुझे नाक को चने चबाएंगे, अब तेरी बैंड वही बजाएंगे। कहीं ना कहीं मुझे ये एनर्जी आ रही है, या तो उनकी वाइफ हो सकती है या उनकी जैसे भी सिनेरियो, मुझे नहीं पता, लेकिन उनकी बैंड बजी पड़ी है। शॉकिंग, वो शॉक्ड है, शॉकिंग शॉकिंग चीज़ें हो रही हैं उनके साथ, पेन में है काफ़ी, हार्ट फॉग, वो नहीं समझ पा रहे, कंफ्यूज्ड हैं, ये मेरे साथ हो क्या रहा है, मिक्स्ड सिग्नल्स हैं उनके माइंड में, ठीक है, इमोशंस पूरे ब्लॉक्ड हैं, ठीक है, मेस्ड अप हो गई है उनकी पूरी लाइफ कि क्या हो गया है। ये मैं कह रही हूँ ना, डिवाइन का बहुत तगड़ा इंटरवेंशन चल रहा है डीएम के ऊपर कि जिन्होंने, जिनके चक्कर में तूने अपनी डिवाइन फेमिनाइन को छोड़ा था, बेटा अब तू देख उनको। वैस मैं बताती हूँ थर्ड पार्टी क्यों होती है। थर्ड पार्टी इसलिए होती है कि उनको सबक मिलता है थर्ड पार्टी से ही। और अगर आप बताओगे ना कि आप ट्विन फ्लेम हो, आप उस आप उसके दोस्त हो, ऐसे हो, आप मेरे ट्विन फ्लेम हो, हम एक ही आत्मा के दो हिस्से हैं, वो कहेगी पागल हो गई है क्या, या पागल हो गया है तू, ऐसा भी कुछ होता है? ऐसा कुछ नहीं होता भाई, तेरा दिमाग खराब हो गया, दिमाग का इलाज करा। आपके पर्सन ये बोलेंगे। तो ऐसी गलती कभी मत करना। उनको डिवाइन ही उनको अपने तरीके से बताते हैं और बहुत अच्छे तरीके से बताते हैं गाइस, उसमें कोई शक नहीं है।
और देख लेती हूँ क्या चल रही है परिस्थिति आपके पर्सन की। डिस्ट्रैक्ट डिस्ट्रैक्टेड चेंजेस तो आ रहे हैं उनकी लाइफ में। और अपने काम से, अपने हर चीज़ से ना डिस्ट्रैक्शन उनको झेलना पड़ रहा है। डिस्ट्रैक्शन वाली एनर्जी है, डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं चीज़ों से। एक काफ़ी मतलब कि इसके बाद जो कार्ड आएगा मैं उससे समझूँगी एक्चुअली किस चीज़ में ये आया है। एक्चुअली मैं इसको पूरी तरह से कंफर्म करके ही बताऊँगी आपको। ओपन हार्ट, ओके। तो guys only you, okay, hmm, rejection, आपसे रिजेक्शन का डर भी लगता है, आपको स्पाई भी करते हैं, स्टॉक भी करते हैं, डिवोटेड हैं पूरी तरह से, क्रेविंग वाली एनर्जी है, लेकिन लेकिन बोलेंगे नहीं, गला जो उनका रुंधा हुआ है, हार्ट हार्ट चक्रा, हार्ट चक्रा निकला मेरे मुंह से। आपका ना हार्ट चक्रा बहुत इम्बैलेंस है गाइज, मेरे जो व्यूअर्स हैं, हार्ट चक्रा पे काम कीजिए, थ्रॉट पे काम कीजिए अपने। पेन क्यों आया है आर्कएंजल माइकल, प्लीज़ बताइए। पेन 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 क्यों आया है? टू ऑफ वॉन्ड्स। काफ़ी प्लानिंग करी उन्होंने उस नेगेटिविटी, एक तरह से मैं बताऊं प्लानिंग तो बहुत करी, थर्ड पार्टी ये वो सब संभाल के रखें, ऐसे प्लान, मतलब दिमाग में 24 घंटे उनकी प्लानिंग चलती थी, ऐसे रखूँगा वैसे, आ, मतलब एक स्ट्रैटेजी चलती थी, लेकिन वो काम नहीं आई, वो पेन ही मिला उनको, ये यहाँ पे इसलिए आया है, उनकी काम नहीं आई वो स्ट्रैटेजी या प्लानिंग प्लॉटिंग जो थी उनकी अपने थर्ड पार्टी को संभाल के रखने की। और ईगो होती है, अगर उनको पता चला कि थर्ड पार्टी से आपकी उनकी ऐसी होगी तो फिर आप हंसोगे, क्योंकि आपके साथ उन्होंने बहुत बुरा व्यवहार किया था पास्ट में जब आप सेपरेट हुए थे, तो कहीं ना कहीं वो बताते नहीं है। शॉकिंग जजमेंट चाहिए उनको, ये जो भी उनके टर्मोइल सिचुएशन है उसमें उनको जजमेंट चाहिए। जजमेंट तो हो ही रहा है ना, अब जो उन्होंने आपके साथ किया उनके साथ हो रहा है, तो जजमेंट तो डिवाइन कर ही रहे हैं उनको। तब जब इस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे उन्हें पता चलेगा कि ये क्यों हुआ, तब फिर <laughs> वो जज, वो उनका जजमेंट फिर अलग ही होगा, उनकी प्रेयर अलग हो जाएगी, किसी दूसरी तरीके से हो जाएगी, या भगवान मेरी डिवाइन फेमिनाइन से मुझे मिला दे। लेकिन अभी तो जजमेंट किस वे में मांग रहे हैं, अपनी लाइफ को जो मेस्ड अप है totally. Heart fog, the high priestess, heart fog बिल्कुल हाई प्रिस्टिस कैसी होती है एनर्जी, कि शक्ति होती है, पूरी पावरफुल होती है, सब कुछ होती है, ऐसी आपके पर्सन डिवाइन मैस्कुलिन है, लेकिन उनकी शक्तियाँ बिल्कुल ब्लॉक हैं अभी, अनफोल्ड नहीं हो रही हैं, इसलिए उनका हार्ट चक्रा बिल्कुल ब्लॉक है, उनको नहीं समझ में आ रहा कि वो है कौन, क्या करने आए हैं, क्यों हूँ, उनका बिल्कुल इतनी टोटली उनका जो हार्ट है ना, मेरे को कहीं ना कहीं बैलेंस लग रहा है यहाँ पर। उनको ओ, इस चीज़ को अब ये चीज़ें क्या होंगी, अनफोल्ड होंगी, इसीलिए आपसे छुपाते हैं, क्योंकि हार्ट चक्रा, थॉट चक्रा बिल्कुल, और फियर की एनर्जी, चक्रास उनके सारे सारे इम्बैलेंस होते हैं थोड़े थोड़े। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स डिस्ट्रैक्टेड, ओ तभी कहूँ ये क्यों आया है। अच्छा, आपसे भी जब थर्ड पार्टी या कोई भी थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकती है, ऐसा नहीं कि गर्लफ्रेंड ही हो, थर्ड पार्टी से उनको शॉक, शॉक्ड, शॉक्ड क्या रही हूँ, शॉक्ड तो वो है ही, शॉकिंग सा कुछ ऐसा मिलता है, चीज़ें और झेल नहीं पाते हैं, तो वो आपकी एनर्जी लेने आ जाते हैं। यानी कि कहीं उधर भी इधर भी लेन देन चलता रहता है यहाँ पर। जब इधर उधर से ख़राब होता है तो आपके पास आने की सोचते हैं, जब आप आपसे मन भर जाता है तो अपनी थर्ड पार्टी को देने की सोचते हैं। इक्वली मतलब इक्वल चल रहा है उनका, इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी, बैलेंस बना के। ओ my God, open heart, four of cups. देखो उनका हार्ट चक्रा कहीं ना कहीं उनको क्लैरिटी तो मिली है। फोर ऑफ कप्स मिसिंग वाली एनर्जी है आपके पर्सन की। नाइन ऑफ पेंटिकल्स बिल्कुल, ten of pentacle, oh my oh God, nine ten, knight of cups. आपको ऑफर देना चाहते हैं, ब्यूटीफुल सा ऑफर देना चाहते हैं। सिक्स ऑफ आपकी तरफ आना चाहते हैं गाइज। हाँ, हम्म, नाइन ऑफ पेंटिकल्स बिल्कुल, अ, बहुत से जो डिवाइन फेमिनाइन से अपनी ग्रोथ में है नो डाउट, और आपके पर्सन की भी कहीं ना कहीं ग्रोथ है, लेकिन उनकी लाइफ में अब जो पहले बहुत अच्छी उनका सब कुछ अच्छा चल रहा था, बट अभी जो है ना कुछ के पर्सन अपनी ग्रोथ में आगे हैं, चीज़ों को समझ रहे हैं, लेकिन अभी उनकी जो परिस्थिति है फ़िलहाल वो भाई बहुत शॉकिंग है कि उनको पेन मिल रहे हैं, दर्द में है, बहुत मिस कर रहे हैं आपको। और सबसे बड़ी बात है कि वो अपनी थर्ड पार्टी को भी कहीं ना कहीं अभी होल्ड पे रखे हुए हैं और आपके पास एनर्जी लेने के लिए आना चाहते हैं। तो देखो आपकी कैसी आ, कहानी है। आ, एक second guys, okay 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 okay, एक सेकंड एक सेकंड। तो ये सिनेरियो यहाँ पर चल रहा है, सिचुएशन ये है आपके पर्सन की। अब ये किसकी एनर्जी है I don't know, but ये एनर्जी ऐसी आई है। अभी आपकी किसकी है नहीं, ये कलेक्टिव में डीएम साहब की ऐसी एनर्जी है, काफ़ी मिसिंग वाली एनर्जी है उनकी।
आपका भी मूड थोड़ा सा अपसेट होगा, आप बिल्कुल नम से पड़ रहे हो, आपका किसी मन नहीं लग रहा है या आप चुप हो, आपका भी ऐसा कुछ अगर फीलिंग हो रही हो, सैक्रल चक्रा में पेन हो या सोलर प्लेक्सस में पेन हो या गले में कुछ खराश हो, एक गले में ऐसा कुछ हो रहा है कि दर्द सा हो रहा है, निगलते अटकते वटकते, तो भाई आपके पर्सन आपसे कुछ कहना चाहते हैं, बहुत मिसिंग एनर्जी है। ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो आपके जो एंजल्स ये कह रहे हैं कि आपके पर्सन जो है आ, उनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, तो आप उनको प्रोटेक्ट कर सकते हैं अपने एंजल्स से बोलकर, उनके एंजल्स यानी कि आर्कएंजल्स को बोल दीजिए, आर्कएंजल माइकल को बोलिए कि वो प्रोटेक्शन दें, लेकिन आप पूरी तरह से प्रोटेक्टेड है। मैं म्यूचुअल निकाल रही हूँ। एंजल्स कह रहे हैं और क्या कहते हैं ये मैं बता दूँ। देखो भाई, आपके पर्सन टेलीपैथिकली आपसे जुड़ रहे हैं। अगर मेरे को यहाँ पे दूसरी एनर्जी सेकंड थॉट क्या यहाँ पर आई है अभी फिलहाल जो मेरे को डाउनलोड हुआ है कि आपके पर्सन जो हैं आपको कहना चाहते हैं, कुछ समझाना चाहते हैं टेलीपैथिकली, आपको याद कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपको भी वो हिट कर रहा है। तो यहाँ पर ये भी एनर्जी है, कहीं ना कहीं आपका हार्ट चक्रा इम्बैलेंस है तो आपके पर्सन का भी हार्ट चक्रा अभी हील नहीं हुआ है, लेकिन वो कहना चाहते हैं थ्रॉट चक्रा, हार्ट चक्रा बहुत ज़रूरी है अच्छे से हील होना, ठीक है। ओके, तो और देख लेती हूँ मैं अभी क्या आता है। वो क्या कहेंगे माइकल प्लीज़ बताइए, और क्या है म्यूचुअल एनर्जी क्या है। देखिए गाइज, आपकी पर्सन की भी यहाँ पर ग्रोथ दिख रही है और आपकी भी ग्रोथ दिख रही है, और आप अपने पैशन को चुन चुके हैं, बिल्कुल आप पैशनेट हैं। पैशन पैशनेट का मतलब यह है कि जिस चीज़ के लिए आप आए हैं अब उसमें अपना जुनून की हद तक आप उसमें काम करेंगे। क्रिएशन, मैंने क्या बोला, जो कुछ भी आपके आपके पर्सन के अंदर जो भी क्रिएटिविटी है उसको आप इन फॉलो करेंगे और आप भी, ठीक है। यहाँ पर ये भी है और क्या है, बिल्कुल चीज़ों को आप ना ऐसे एक ऑब्जर्वर की तरह देखेंगे और बहुत ही बारीकी से देखेंगे कि चीज़ें हैं क्या आखिर, ठीक है। डिस्कवरी टाइप से आपका ये एनर्जी रहेगी। बाउंड्रीज, बिल्कुल आपने बाउंड्रीज आपको क्रिएट कर कर रखनी है और आपने बाउंड्रीज बना भी रखी। सेल्फ रिफ्लेक्शन, यानी कि जैसे आपकी थॉट प्रोसेस रहेगा, जैसे आप हो ऐसे ही आप शीशे के सामने खड़े हुए मिलेंगे। कैसे एक्सप्रेशंस हैं आपके, कैसे अंदर की भावनाएं हैं, वो सब चेहरे पर आ जाती हैं। तो जैसा आप हो आपको बाहर भी वैसा ही मिलेगा, ठीक है। तो आपकी जो भी आपकी सोच है या आपकी कुछ भी आप सोच रहे हो तो वो रिफ्लेक्शन आउटर वर्ल्ड में मिलेगा ही मिलेगा। रेसिस्टेंस जो आपने कुछ पकड़ कर रखा हुआ है, आपके पर्सन ने भी पकड़ जकड़ के रखा हुआ है, या आप अपने एक्स के साथ हैं या अपने हस्बैंड के साथ हैं, या आप पास्ट की चीज़ों को ग्रजेस जो भी हैं होते हैं उनको होल्ड कर कर रखा हुआ है, आप उनको छोड़ नहीं रहे हैं और आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तो आपके पर्सन ने भी कहीं ना कहीं वो होल्ड करके रखा हुआ है। तो ये डिवाइन की गाइडेंस है आप लोगों के लिए। ट्रस्ट इश्यूज हैं, कुछ लोग आ, बहुत कम लोग हैं जो ट्रस्ट कर पाते हैं बहुत जल्दी, सेल्फ लव में नहीं आते हैं, अपने अपने शरीर पर ही ध्यान देना बंद कर देते हैं, यहाँ पर ये भी है। तो ट्रस्ट इशू अगर है तो वो आपके ख़त्म होंगे क्योंकि आपको क्लैरिटी मिलेगी। और कहीं किसी के अंदर अगर नहीं है ट्रस्ट इशू, ट्रस्ट अपने पर्सन पे या इस जर्नी पे, तो बिल्कुल उनको ये इशू अपना जल्दी से जल्दी हील करना चाहिए। सेल्फ लव की कमी है तो बिल्कुल आपको ये सेल्फ लव में आना है गाइज। एंड प्लेजर, आपकी लाइफ में खुशियों की कमी है, आनंद पर परम आनंद की है ना, एक पीस की कमी है, तो वो जो चीज़ें हैं आप फील कर पाओगे जब आप हील करोगे, फेथ रखोगे डिवाइन पर, आप कुछ भी अट्रैक्ट करोगे अपनी लाइफ में यूनिवर्स से। एंजल्स आपको यही बताना चाहते हैं कि डिसर्नमेंट यानी कि आपको बहुत ही तरीके से सूझबूझ के साथ चलना है, अपने आप को बैलेंस मिलाकर। ओके, तो ये यहाँ पर डिवाइन की गाइडेंस है आप लोगों के लिए, अपने आपके पर्सन के लिए। ऑटोमेटिकली आप अपने अपने इश्यूज को हील करोगे तो आपका पर्सन अपने आप हील हो जाएगा। हील इन द सेंस कि वो आपका मिरर सेल्फ है। आप अपने ऊपर काम करोगे तो आपके पर्सन उस लाइट से उस अंधेरे को चीर कर आपकी तरफ आएंगे, है ना। उनके अंदर अगर नेगेटिविटी है तो पॉजिटिविटी भी है, उस पॉजिटिविटी को आपको बढ़ाना है, उस बिंदु को आपको बढ़ाना है। अगर ब्लैक है, ब्लैक पूरा है तो उसमें वाइट बिंदु भी है, उस बिंदु को आपको बढ़ाना है, ठीक है। अगर आप वाइट हैं और आपके अंदर बिंदु है ब्लैक, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी नेगेटिविटी है ना, है ना। तो उस नेगेटिविटी को आपको दूर करना है। जैसे ही आप पूरी नेगेटिविटी अपने अंदर के इश्यूज हैं, टॉक्सिन्स हैं, लेयर्स जो भी चढ़ी हुई हैं, धूल मिट्टी है, उसको सबको झाड़ दोगे, उतार लोगे, तो आपके पर्सन बिल्कुल उस ऑरा को इतने अट्रैक्शन, यही तो होता है। जैसे आप अपनी ऑरा को इतना स्ट्रांग बना लोगे, इतना शाइन कर, आपकी ऑरा इतनी शाइन करेगी कि आपके पर्सन अट्रैक्ट होंगे। जैसे आग के, जैसे आग के पास पतंगे अपने आप आ जाते हैं, है ना। तो आपको जब आप एक पॉजिटिव, पॉजिटिविटी से भर जाते हैं तो एक हेल्दी रिलेशनशिप आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, चाहे आपके फ्रेंड्स हो, कोई भी आपकी लाइफ में, दुनिया में, बाहर के कितने भी, जितने भी आपके दिख रहे हैं दोस्त हैं, जिनसे भी आपका सामना हुआ है, जो उनमें से छांट कर, जो यानी कि जो हेल्दी होंगे, है ना, जो पॉजिटिव होंगे, जो आपकी एनर्जी, आपकी फ्रिक्वेंसी, आपकी एनर्जी जो है उनकी एनर्जी से मैच करे, करेगी, फ्रिक्वेंसी मैच करेगी, वही आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। यानी कि आप एक मैग्नेट हो, मैग्नेट सॉरी मैग्नेट की तरफ एक मैग्नेट ही अट्रैक्ट होती है। तो जैसी आपकी एनर्जी होगी आपकी तरफ वैसे ही इंसान, वैसे ही लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। तो जब आप एक डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी में हैं तो आपका जो अदर हाफ सोल है वो भी तो डिवाइन मैस्कुलिन है। तो जब डिवाइन फेमिनाइन अपनी डिविनिटी में आ जाती है तो मैस्कुलिनिटी कहाँ पीछे रह जाएगी, वो तो अपने आप ही इवॉल्व होने लगेगी, अवेकंड धीरे धीरे। वो जो दिमाग से सोचते हैं वो डिवाइन पे छोड़ दो, लेकिन अट्रैक्ट आपकी तरफ ही होंगे, वो नेगेटिविटी को छोड़ देंगे और एक पॉजिटिविटी की तरफ अट्रैक्ट होंगे। आप इस चीज़ को समझो जो मैं बताना चाहती हूँ। ओके, एक सेकेंड। और हाँ गाइस, मैं गाना चैनल हो रहा था, मुझे सोते सोते, मैं सुबह सुबह सो रही थी और मेरी हायर सेल्फ में ये गाना बज रहा था। तो मैं आपको बता दूं कि आपकी जो डीएम है इस कदर आपको याद कर रहे हैं, ये किसके डीएम है मुझे नहीं पता, जो इनवर्क कर रहे हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, अपनी डिवाइन से मर्जिंग यानी डिवाइन की तरफ हैं, बिल्कुल सरेंडर्ड हैं, उनके लिए है ये। यूं तो अकेला भी अक्सर गिर के संभल सकता हूँ मैं, तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा, दुनिया बदल सकता हूँ मैं। ला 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 ला। ला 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 ला। ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए। तो यूं तो अकेला भी अक्सर गिर के संभल सकता हूँ मैं, वैसे मैं अकेला हर चीज़ हैंडल कर सकता हूँ, ठीक है, लेकिन अगर तुम मेरा हाथ पकड़ लो, तुम मेरा साथ दे दो, तो दुनिया बदल सकता हूँ मैं। और वही चीज़ करने आए हो ट्विन सोल्स, कि आपका पर्सन आपका वेट कर रहा है यार, अपने इनर वर्क को पूरी तरह से कंप्लीट करो, अपनी जर्नी को कंप्लीट करो। आपका पर्सन वेट कर रहा है यार कि कब तुम अवेकंड हो और कब मैं तुम्हारी तरफ आऊँ, कब हम दुनिया को जो करने देने आए हैं, ठीक है, सर्व करने आए हैं, वो चीज़ हम पूरी तरह से दोनों मिलकर करें। यस, तो बिल्कुल आप जल्दी से आपका रीयूनियन हो, आप जल्दी से इस चीज़ को समझें, आगे बढ़ें यार। मेरी भी दुआएं आपके साथ है, आपकी जर्नी जल्दी से कंप्लीट हो, आप जल्दी से रीयूनाइट हो, परमानेंट रीयूनियन हो आपका, और आप मज़े से यूनिवर्स के जो काम करने के लिए आप आए ना, सर्व करें मदर अर्थ को।
यस बहुत सारी अबंडेंस आपकी लाइफ में है गाइस क्या कर रहे हो? कर लो। कहना कृष्णा का कि अर्जुन को भी ये कहा था, कुछ मत सोच, सामने ये देख कि तेरे दुश्मन है, घर वाले नहीं है ये। तो देखो मत, समझो इस चीज़ों को, जो सोल समझो सबको, जो आपको सर्व नहीं कर रहे हैं, कट ऑफ़ कर दो, जो आपके लिए अच्छे हैं वो आपकी लाइफ में आएँगे ही आएँगे। इसी के साथ मैं सम अप करती हूँ reading. Thank you so much, take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी।